जय माता रानी दोस्तों, मैं नीता आपके अपने चैनल neeta vikram में आपका स्वागत करती हूँ। माँ लक्ष्मी के नाम का जयकारा लगाएं कमेंट सेक्शन में जय माँ लक्ष्मी एवं ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखिए। आप सभी के जीवन में सुख सौभाग्य की वर्षा होगी और सब मनोकामना पूर्ण होंगी। इस साल की आखिरी एकादशी आ गई है। मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी मोक्षदा एकादशी इस वर्ष 25 दिसंबर 2020 की तारीख शुक्रवार के दिन पे है। इस एकादशी के दिन पे गीता जयंती भी मनाई जाती है। इस एकादशी का व्रत रखने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। आपके पितर तर जाते हैं, उनको भी मोक्ष की प्राप्ति होती है। सुख सौभाग्य बढ़ता है और सभी तरह के पापों का नाश हो जाता है। मोक्षदा एकादशी के दिन पे एक दीपक आपको ज़रूर प्रज्वलित करना चाहिए। यह दीपक श्रीहरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा आपको प्राप्त कराता है। जिस घर में धन के सुख का अभाव है उस घर में धन धान्य भर जाता है। जो भी आपके जीवन की परेशानी इस समय पे चल रही है, हर परेशानी को यह दूर कर देता है। एकादशी का दिन आपके जीवन को सुख सौभाग्य से भरता है। दोस्तों, इस बारे में विस्तार से बात करें उसके पहले neeta vikram चैनल सब्सक्राइब करिए। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और बाजू में बनी हुई घंटी अथवा बेल के आइकन को प्रेस करिए। इससे आपको व्रत पूजा पाठ संबंधी सभी जानकारी निःशुल्क प्राप्त होती हैं। और इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने परिवार मित्रों के साथ शेयर करिए। नीचे बने हुए शेयर के बटन से आप इसका लिंक कॉपी करिए और व्हाट्सएप पे अपने सभी दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। 25 दिसंबर 2020 की तारीख, जिस दिन क्रिसमस का त्यौहार भी मनाया जाता है, ज़्यादातर जगह इस दिन छुट्टी रहती है। इस दिन पर ही मोक्षदा एकादशी का व्रत रखा जाएगा। इस दिन पे जो एकादशी की तिथि है ये द्वादशी युक्त तिथि है। जब भी एकादशी की तिथि द्वादशी से युक्त होती है इसे सुख प्रदान करने वाली एकादशी कहा जाता है। एकादशी तिथि का प्रारंभ 24 दिसंबर 2020 की तारीख में सुबह आठ बज के सैंतालीस मिनट पे होगा एवं इसकी समाप्ति 25 दिसंबर सुबह ग्यारह बज के चौबीस मिनट पे होगी। इसके बाद द्वादशी की तिथि लग जाएगी। सूर्योदय काल में एकादशी की तिथि रहेगी। यह एकादशी का व्रत उत्तम फल प्रदान करता है। तो 25 दिसंबर को दिन भर आप एकादशी का व्रत रखेंगे। जो लोग कई समय से एकादशी का व्रत रखते आ रहे हैं उन्हें पता है एकादशी का व्रत 3 दिन का व्रत होता है। दशमी, एकादशी और द्वादशी। द्वादशी की तिथि में व्रत का पारणा करा जाता है, यानी अपना उपवास खोला जाता है या उपवास को पूरा करा जाता है। तो मैं आपको पारणा का शुभ मुहूर्त भी वीडियो के शुरू में ही बता देती हूँ। 26 दिसंबर 2020 की तारीख को सुबह छः बज के चौबीस मिनट से लेके आठ बज के बत्तीस मिनट के बीच में एकादशी व्रत का पारणा करा जाएगा।
एकादशी व्रत करने से जीवन में सुख सौभाग्य बढ़ता है। श्री कृष्ण भगवान के प्रिय मास मार्गशीर्ष मास अथवा अगहन के महीने में एकादशी व्रत करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। इस मास में ही कृष्ण पक्ष में उत्पन्ना एकादशी थी, जबकि एकादशी का व्रत करना शुरू करना बहुत ही अच्छा फलदायी बताया जाता है। परंतु जैसा कि प्रभु की इच्छा है, कभी भी आपका जब भी मन होता है एकादशी व्रत शुरू ज़रूर करिए, पर जब भी आप व्रत का समापन या उद्यापन करें उसे विधि विधान के साथ करिए, क्योंकि इससे ही आपको व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। अब हम जान लेते हैं इस बार आपको एकादशी व्रत रखना किस प्रकार है। 24 दिसंबर जिस दिन दशमी की तिथि है, इस दिन पे आपको रात्रि के समय भोजन नहीं करना है, यानी जब तारे उग आएँ। सभी मनुष्यों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए, जब तारे उदित हो जाते हैं, करीबन 6-7 बजे के आसपास तारे निकल आते हैं, इसके बाद हो सके तो भोजन न करें। अपने मुंह में अच्छे से ब्रश कर लें, मुंह साफ कर लें, जिससे मुंह में कोई भी अन्न का दाना न रहे। श्री हरि का स्मरण करें और इस रात्रि में भी आपको स्त्री प्रसंग नहीं करना चाहिए, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए। बाकी एकादशी व्रत में और क्या-क्या नियम है ये मैं आपको आगे बताऊंगी। इस प्रकार से आप अपने व्रत को शुरू करें। रात्रि में सोने के बाद जब आप सुबह उठेंगे तो अपने नित्य कार्यों से निवृत्त हो जाएं। एकादशी के दिन पे निरंतर मानसिक जप करते रहने से विष्णु भगवान की अद्भुत कृपा प्राप्त होती है। यह जाप आप सुबह से लेके रात्रि पर्यंत तक कर सकते हैं। जब भी आपका ध्यान जाए मानसिक रूप से ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र को आप निरंतर कहते रहिए। जो भी विष्णु भगवान का अपने पूरे इच्छा शक्ति के साथ जाप करते हैं उनके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा होती है, क्योंकि माँ लक्ष्मी स्वयं विष्णु जी की सेवा करती हैं। उन्हें पता है विष्णु जी के चरण कमलों की सेवा करने मात्र से मनुष्य इस भवसागर से पा, पार हो जाता है। इसलिए आप निरंतर विष्णु भगवान के नाम का जाप करते रहें और ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो नारायणाय इन मंत्रों को बोलते रहें। सुबह स्नान इत्यादि करने के बाद आप अपने घर में जहाँ पे भी सूर्य जी उदित होते हैं, सूर्य नारायण का उदय होता है, सूर्य देव को जल दें और पूजा पाठ अवश्य करें। तुलसी के पत्ते एक दिन पहले ही दशमी की तिथि को आपको तोड़ के रख लेने चाहिए, क्योंकि द्वादशी की तिथि में तुलसी को छुआ नहीं जाता या तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ा जाता है। यदि आपके पास कोई शंख है तो शंख में जल भर के विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी का स्नान कराना चाहिए। निरंतर मंत्र जाप करते रहें। इसके बाद अष्टगंध में केसर मिला के और सुगंधित गंगा जल, चंदन इत्यादि मिला के भगवान के लिए तिलक तैयार करा जाता है। इसी में एक चुटकी हल्दी भी मिलाई जाती है। यह सौभाग्य का प्रतीक होता है। इससे विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी को तिलक करना चाहिए।
एकादशी के व्रत में चावल का प्रयोग नहीं करा जाता। काले रंग की तिली को देव पूजा में उपयोगी बताया गया है, इसलिए इस दिन भगवान की पूजा में चावल न चढ़ा के काले रंग की तिली से भगवान का पूजन करना चाहिए। जब आप एकादशी का व्रत रखें तो आप भगवान पे इस दिन पे बिल्व पत्र जरूर चढ़ाएं। जैसे हम हमेशा विष्णु पूजा में तुलसी पत्र ज़रूर चढ़ाते हैं, वैसे ही जिस दिन मोक्षदा एकादशी होती है उस दिन पे बिल्व पत्र भी भगवान को चढ़ाने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। जिन लोगों के संतान नहीं हो रही उन्हें संतान की प्राप्ति होती है और आपके पुण्य कर्मों से आपके माता-पिता सभी को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। इस प्रकार से आपको यह उपाय ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा दूध, फल, मेवे, मिष्ठान भगवान को प्रसाद में ज़रूर चढ़ाने चाहिए। भगवान को सिंघाड़े के आटे के हलवे का प्रसाद चढ़ाना चाहिए और यही सब चीज़ें इस दिन आप व्रत के दिन पे खा सकते हैं। वैसे तो एकादशी का व्रत निर्जला रखा जाता है। कई लोग इस व्रत को फल आहार ग्रहण करके रखते हैं और जिन लोगों से बिल्कुल ही व्रत के नियम ना माने जाएं वह इस दिन पे कूटू के आटे की पूड़ी और आलू खा के इस व्रत को रखते हैं। तो इस दिन आप कोई भी फल खा सकते हैं, सिंघाड़े के आटे का हलवा बना के खा सकते हैं और दूध भी पी सकते हैं। और साथ ही साथ जो लोग चाय वगैरह पीते हैं वह भी चाय पी सकते हैं। इस तरह से विष्णु जी का ध्यान करते हुए व्रत करें और माँ लक्ष्मी और विष्णु जी की कथा जरूर सुननी चाहिए। आज इस वीडियो के आखिर में भी मैं आपको मोक्षदा एकादशी का महात्म्य सुनाऊंगी। आप neeta vikram चैनल पे जाके सभी एकादशी के महात्म्य सुन सकते हैं। इसके लिए मैंने एक अलग प्लेलिस्ट बनाई है जहां मैं सभी एकादशी के किताब से पढ़ के आपको महात्म्य सुनाऊंगी। आप इस व्रत को रखिए और रात्रि के समय एकादशी व्रत में जागरण ज़रूर करना चाहिए। दिन भर व्रत रखने के बाद शाम में आपको दिए का उपाय करना चाहिए। एकादशी के दिन पे आप यदि तुलसी जी के सामने नौ बाती का एक दीपक लगाते हैं तो इससे आपके नव ग्रह की पीड़ा दूर हो जाती है, जीवन में सुख सौभाग्य बढ़ता है। जिन लोगों के जीवन में इस समय कोई भी कष्ट चल रहे हैं, कई बार ग्रह पीड़ाओं के कारण नाना प्रकार के कष्ट भोगने पड़ते हैं, वह सभी कष्ट दूर होते हैं और धन धान्य सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। आप चाहें तो नौ बातियों को मिला के एक बाती बना लें और उसका दीपक जलाएं और माँ लक्ष्मी से, श्री हरि विष्णु से पूजन अर्चन करें, या फिर अलग-अलग नौ दिए जला लें, अलग-अलग नौ बातियाँ जलाएं और भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी का पूजन करें। ये दिया आप या तो अपने पूजा के मंदिर में जला सकते हैं या फिर इसे आप अपने तुलसी जी के क्यारे के पास भी जला सकते हैं।
गोधूली बेला में जब सूर्य अस्त होने वाला हो, उस समय पे तुलसी माता का पूजन करने से विशेष लाभ होता है। खासतौर पे जिनके घरों में धन संबंधी दिक्कतें हैं, कलह रहती है, उन्हें तुलसी माता का पूजन अवश्य करना चाहिए। अपने घर के उत्तर की दिशा में या फिर जिस तरफ आपका घर का मुख्य द्वार हो उसके आसपास तुलसी ज़रूर रखिए। प्रातः उठ के तुलसी के दर्शन करने मात्र से जन्म जन्मांतर के पापों का नाश हो जाता है। इस प्रकार विधि विधान के साथ दिन भर पूजन करें। शाम के समय दोबारा भगवान की पूजा करते वक्त अलग-अलग तरह का प्रसाद जरूर चढ़ाएं और भगवान के लिए विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना या गीता के अध्याय का पाठ करने से आपको पुण्य फल की प्राप्ति होती है। केवल आपको पाठ ही नहीं करना चाहिए, वस्तुतः ये जो भी ज्ञान है ये मनुष्यों को जीवन जीना सिखाता है, इसलिए इस ज्ञान को आत्मसात करना चाहिए और इसी के अनुसार व्यवहार करना चाहिए। जो व्यक्ति ज्ञान की बातें सुनते हैं पर उसके अनुरूप विचार नहीं करते या व्यवहार नहीं करते, उनके जीवन में कभी भी धन धान्य और सुख सौभाग्य लंबे समय तक नहीं रहता। इसलिए एकादशी व्रत में सुबह स्नान करने के बाद से ही आपको किसी भी ऐसे व्यक्ति जो कि दूसरों की बुराई करते हों, जो झूठ बोलते हों, जो निंदनीय कार्य करते हों, इस तरह के लोगों से भी बात नहीं करनी चाहिए। कोशिश करना चाहिए एकादशी के व्रत में आप कोई भी ऐसी चीज़ ना पहने जो चमड़े की बनी हुई हो। जैसे कई लोग चमड़े की चप्पल या चमड़े के बेल्ट इत्यादि का प्रयोग करते हैं, तो ये नहीं करना चाहिए क्योंकि यह सभी पाप है। प्राणियों के साथ हिंसा करना, दूसरों के साथ दुर्व्यवहार करना, इसकी शिक्षा हमें हमारा धर्म नहीं देता। विष्णु जी इस संसार के पालन करता हैं। जो लोग मनुष्यों के साथ ही साथ प्राणियों से, सभी जीव जंतुओं से प्रेम करते हैं, उनके लिए विष्णु जी सदैव अपने मन के द्वार खोल के रखते हैं और उनकी हर इच्छा को पूरा करते हैं। एकादशी के दिन पे प्राणियों की सेवा करनी चाहिए, चींटी को आटा देना चाहिए, मछलियों को आटे की गोलियां खिलानी चाहिए। जो भी पुण्य कार्य आपसे बन पाए इस दिन पे ज़रूर करिए। गौ माता को भोजन अवश्य देना चाहिए। इस प्रकार से एकादशी व्रत के नियम का पालन करना चाहिए। रात्रि में जागरण ज़रूर करें। रात में साढ़े ग्यारह बजे से लेके बारह एक बजे तक भगवान के लिए माला जाप या मंत्र जाप अवश्य करिए। मंत्र वही है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अगले दिन 26 दिसंबर सुबह के समय जल्दी उठिए, स्नान इत्यादि करिए। ब्राह्मण को दान अवश्य देना चाहिए।
एकादशी व्रत का पुण्यफल दान से ही प्राप्त होता है। इसके लिए ब्राह्मण को एक समय का भोजन बनने लायक अन्न इत्यादि दान में देना चाहिए। गेहूं का आटा, चावल, साथ ही साथ आलू, टमाटर, मिर्ची, घी, हल्दी, यह सभी चीज़ें और आप दान में दे सकते हैं। जैसी आपकी सामर्थ्य हो उस अनुसार एकादशी का व्रत करें। जब दान इत्यादि हो जाए उसके बाद आप स्वयं भी भोजन ग्रहण कर सकते हैं। सुबह सुबह यदि आपने भोजन नहीं पकाया है तो आप केवल तुलसी का पत्ता एक लोटे पानी के साथ ग्रहण करके अपने एकादशी व्रत का पारण करें और भगवान से क्षमा याचना करें, क्योंकि जाने अनजाने ही व्रत में हमसे कोई ना कोई भूल चूक ज़रूर हो जाती है। परंतु जब हम भगवान से क्षमा याचना करके धर्म का पालन करते हुए अपने जीवन जीने का प्रण लेते हैं तो वह हमें शीघ्र अतिशीघ्र क्षमा कर देते हैं। अब मैं आपको मोक्षदा एकादशी के महात्म्य की कथा सुना रही हूँ। इस कथा को आप सभी अपने हाथ में काले तिल लेकर और थोड़े पीले रंग के पुष्प लेके अवश्य सुनिए। विष्णु भगवान माँ लक्ष्मी की कृपा आपको अवश्य प्राप्त होगी। मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष मोक्षदा एकादशी। श्री युधिष्ठिर बोले, भगवान आप तीनों लोकों के स्वामी हैं, सब सुखों को देने वाले और जगत के पति हैं। मैं आपको नमस्कार करता हूँ। हे देव, मेरे संशय को दूर करें। मुझे बताएं कि मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की एकादशी का क्या नाम है, उस दिन कौन से देवता का पूजन करा जाता है, उसकी विधि क्या है। भगवान कृपया आप मेरे प्रश्नों को विस्तार पूर्वक उत्तर दीजिए। यह सुनकर भगवान जो भक्त वत्सल हैं श्री कृष्ण जी कहने लगे, हे राजन, आपने बड़ा उत्तम प्रश्न किया है। इसके सुनने से तुम्हारा यश संसार में फैलेगा। सो सुनो, मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की एकादशी को मोक्षदा एकादशी कहते हैं। इस दिन दामोदर भगवान की धूप, दीप, नैवेद्य आदि से भक्तिपूर्वक पूजा करनी चाहिए। अब मैं एक पुराणों की कथा कहता हूँ। इस एकादशी के व्रत के प्रभाव से नरक में गए हुए माता पिता, पुत्र आदि को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। आप ध्यानपूर्वक सुनिए कथा। गोकुल नगर में बेखानस नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके राज्य में चारों वेदों के ज्ञाता ब्राह्मण रहते थे। एक समय रात्रि को राजा ने स्वप्न में अपने पिता को नरक में पड़े देखा। इससे उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। प्रातः होते ही ब्राह्मणों से अपने स्वप्न की कथा कहने लगा, मैंने पिता को नरक में पड़े देखा है और उन्होंने मुझसे कहा है, हे पुत्र, मैं नरक में पड़ा हूँ, यहाँ से तुम किसी प्रकार मेरी मुक्ति करो। जब से उनके ऐसे वचन मैंने सुने हैं, मेरा मन बड़ा अशांत है। मुझे इस राज्य, धन, स्त्री, हाथी, घोड़े आदि का कुछ सुख प्रतीत नहीं होता। अब मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? इस दुख के कारण मेरा सारा शरीर जल रहा है। अब आप कोई ऐसा तप, दान, व्रत इत्यादि बताएं जिससे मेरे पिता की मुक्ति हो जाए। उस पुत्र का जी जीना ही व्यर्थ है जो अपने माता पिता का उद्धार न कर सके। राजा के ऐसे वचन सुन के ब्राह्मण कहने लगे, राजा यहाँ समीप ही भूत भविष्य वर्तमान को जानने वाले पर्वत ऋषि का आश्रम है। आपके प्रश्नों का उत्तर वही भली भांति दे सकते हैं। ऐसा सुनकर राजा मुनि आश्रम पर गए। उसी जगह चारों वेदों के ज्ञाता साक्षी ब्रह्मा के समान पर्वत ऋषि बैठे थे। राजा को वहां जाकर साष्टांग प्रणाम किया। पर्वत मुनि ने राजा का कुशल क्षेम पूछा। तब राजा ने कहा, हे देवर्षि, आप कृपा करके मेरे राज्य में सब कुशल क्षेम है, परंतु मेरा मन अत्यंत अशांति रहती है, उसका कुछ उपाय बताएं। ऐसा सुनकर पर्वत मुनि ने एक क्षण के लिए अपने नेत्र बंद करे, भूत भविष्य को विचरने लगे। फिर वह बोले, राजन राजन मैंने योग बल से तुम्हारे पिता के सब कुकर्मों को जान लिया है। उन्होंने पूर्व जन्म में कामातुर होकर सौत के कहने पर दूसरी पत्नी को ऋतुदान मांगने पर भी नहीं दिया। उसी पाप कर्म के फल से तुम्हारे पिता को नरक में जाना पड़ा। तब राजा बोला, हे महात्मन, मेरे पिता के उद्धार के लिए कोई उपाय बताइए। पर्वत मुनि बोले, राजन, आप मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष एकादशी के व्रत को करें। उस व्रत के पुण्य से आपके पिता को संकल्प कर दें। उस एकादशी के पुण्य के प्रभाव से अवश्य ही आपके पिता की मुक्ति होगी। मुनि के वचनों को सुनकर राजा अपने महल में आया और कुटुंब के साथ मोक्षदा एकादशी व्रत किया। इस व्रत के पुण्य से राजा ने अपने पिता को अर्पण कर दिया। उस पुण्य के प्रभाव से राजा के पिता की मुक्ति मिल गई। वह स्वर्ग को जाते हुए अपने पुत्र से बोले कि हे पुत्र, तेरा कल्याण हो। मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की इस मोक्षदा एकादशी का जो व्रत करते हैं उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और अंत में स्वर्ग को जाते हैं। इस व्रत के बढ़कर और कोई मोक्ष देने वाला व्रत नहीं है। इस कथा को पढ़ने और सुनने से वाजपेयी यज्ञ के फल की प्राप्ति होती है।
इस दिन दोस्तों फलाहार में बिलव के पत्रों का सागर लेना चाहिए। व्रत में दूध, फल व सिंघाड़े आटे से बना पदार्थ ले सकते हैं, सिंघाड़े के आटे से बना पदार्थ ले सकते हैं, जैसा कि मैं आपको इस वीडियो में बता चुकी हूँ। इस प्रकार एकादशी के व्रत का पालन धर्म नियम और संयम से करने से सभी लोग विष्णु लोक को जाते हैं और जीवन में सुख का प्राप्ति करते हैं। आप सब भी अपनी सभी मनोकामनाओं को पूरी करने के लिए एकादशी व्रत करें, क्योंकि भगवान विष्णु आपकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र अतिशीघ्र पूरी करते हैं। आज का वीडियो यदि पसंद आया है तो इसे लाइक करना और परिवार मित्रों के साथ अवश्य शेयर करना। अगला वीडियो लेके मैं आपसे जल्द ही मिलूंगी। जय माता रानी दोस्तों, हमेशा खुश रहिए और सुखी रहिए।